Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूँ पूजा और फ्रेंड्स अभी होली का फेस्टिवल आने वाला है। तो होली के फेस्टिवल में फ्रेंड्स एक Recipe है जो सबके घरों में बनती है और वो है गुझिया। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर के आई हूँ सूजी और मावा की गुझिया। फ्रेंड्स गुझिया बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी थी, बहुत ही क्रिस्पी और इसकी जो फीलिंग है ना, स्टफिंग बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो चलिए फ्रेंड्स Recipe को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे आटा लगाएँगे। तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ दो कप मैदा। मैदा डाल देंगे और अब मैं इसमें ऐड करूँगी घी। तो यहाँ पर देखिए दो कप मैंने मैदा लिया है और मैं यहाँ पर ले रही हूँ वन फोर्थ कप घी। घी डालने से फ्रेंड जो गुझिया होती है ना बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनती है। और दो कप मैदे में वन फोर्थ कप जो मैंने घी लिया है ना, ये बिल्कुल परफेक्ट मेज़रमेंट है दो कप मैदे के लिए। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें घी को अच्छे से मैदे में मिक्स करना है। ये प्रोसेस करना बहुत ही ज़रूरी है क्रिस्पी गुझिया बनाने के लिए। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से मैं हाथों से रब कर रही हूँ ताकि सारा जो घी है ना वो अच्छे से मैदे में मिक्स हो जाए। और आप घी की जगह पे आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जो अच्छा रिज़ल्ट है ना वो घी से ही मिलता है। और यहाँ पे देखिए जो घी है ना अच्छे से मैदे में मिक्स हो गया है। तो मैं यहाँ पे इस तरीके से मुट्ठी में बांध के देख रही हूँ, देखिए अच्छे से ये बाइंड हो जा रहा है। मतलब हमारा जो घी था वो बिल्कुल परफेक्ट है मैदे में। इस तरीके से बाइंड होना चाहिए। अगर आपका बाइंड नहीं हो पा रहा है, ज़्यादा ड्राई है तो आप थोड़ा सा घी ऐड कर सकते हैं, लेकिन दो कप मैदे में वन फोर्थ कप जो घी का मेजरमेंट है ना बिल्कुल परफेक्ट है। अब यहाँ पे हम आटा लगाएँगे। तो आटा हमें थोड़ा सा टाइट आटा लगाना है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं लगाएँगे, थोड़ा सा टाइट रहेगा आटा। तो पानी मैंने नॉर्मल वाटर ही लिया है, एक कप मैंने पानी लिया हुआ है। थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके हम यहाँ पे आटा लगा लेंगे। हम यहाँ पे आटे को रेस्ट करने के लिए रखेंगे 20 से 25 मिनट, तब तक जो आटा होगा ना वो काफ़ी सॉफ्ट हो जाएगा। तो पहले हमें आटे को टाइट लगाना है, पहले हम इसको सॉफ्ट नहीं करेंगे। गुझिया का जो आटा रहता है ना वो सेमी सॉफ्ट रहता है। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स मैंने आटा लगा लिया है और आटा जो अंदर से ना काफ़ी ड्राई है, काफ़ी खिंचा खिंचा सा है। मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए इस तरीके से काफ़ी ड्राई है। तो अभी इसको अच्छे से हम मसल करके इसको अच्छे से हम रख देंगे सेट होने के लिए कम से कम 20 से 25 मिनट। तब तक हम स्टफिंग बनाएंगे, तब तक हमारा जो आटा है वो भी सेट हो जाएगा। जिसको ढक के छोड़ देते हैं, तब तक चलिए हम स्टफिंग की तैयारी करते हैं। यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ली है, इसमें डालेंगे थोड़ा सा घी ऐड करेंगे, बस ज़रा सा घी को अच्छे से हम स्प्रेड कर देंगे। और अब सबसे पहले हमें जो मावा है ना, मावे को हमें भुनना है। तो मैंने यहाँ पर ये मार्केट का मावा लिया हुआ है। देखिए इस तरीके से मैंने इसको क्यूब्स में कट कर लिए हैं। मावा डाल देंगे, गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रहेगा। लो फ्लेम पर ही हम यहाँ पे मावे को लगातार चलाते हुए भूनेंगे। पाँच से छः मिनट मावे को हमें भूनना है बिल्कुल लो फ्लेम पर। यहाँ पे देखिए जो मावा है ना बिल्कुल मेल्ट हो गया है।
तो इसको लगातार चलाते रहना है, छोड़ना नहीं है, नहीं तो जो मावा है ना वो जल जाएगा, क्योंकि कलर बहुत जल्दी चेंज हो जाता है मावे का। तो इसको लगातार चलाते रहें। अब देखिए मावा जो है बिल्कुल अच्छे तरीके से भून गया है, इसे बिल्कुल छोड़ेंगे नहीं अब। और मुझे इसको भूनते हुए पाँच से छः मिनट हो गए हैं। तो देखिए मावा अच्छे से भून गया है। तो अब इसे हम अलग प्लेट में निकाल लेते हैं मावे को। और इसी कढ़ाई में मैं ऐड करूँगी अब दो टेबल स्पून घी। अब हमें इसमें सूजी को रोस्ट करना है, तो मैं यहाँ पर दो टेबल स्पून घी ऐड कर रही हूँ। अब इसमें हम डालेंगे सूजी। तो मैं यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स ये बारीक वाली सूजी ले रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने पहले एक कप डाला है और फिर बाद में और मैं यहाँ पर एक कप ऐड करूँगी सूजी। तो मिक्स कर लेंगे और एक कप और सूजी ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ पर दो कप सूजी से बना रही हूँ गुजिया को। और मैंने यहाँ पे ढाई सौ ग्राम मावा लिया था। तो यहाँ पे हमें सूजी को भून लेना है अच्छे से, जब तक कि सूजी का कलर बिल्कुल चेंज नहीं हो जाता। और यहाँ पे हमें सूजी को लगातार चलाते रहना है। जब सूजी भून जाती है ना, उसमें से बहुत अच्छी खुशबू आने लगती है। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, सूजी जो है ना मेरी नाइन्टी परसेंट तक भून गई है, बिल्कुल कलर चेंज हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, मैंने यहाँ पर ये काजू और बादाम लिए हैं, इसको मैंने पीस लिया है मिक्सर में। तो ये काजू बादाम भी इसी में डाल देंगे ताकि ये काजू बादाम भी सूजी के साथ भून जाए, इसे अलग से भूनने की ज़रूरत ना पड़े। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ड्राई कोकोनट। मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ डेसिकेटेड कोकोनट। आप चाहे तो जो कोकोनट ड्राई कोकोनट होता है ना, उसको आप कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं इस तरीके से। तो कोकोनट डाल देंगे इसमें, डाल के अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। अब इसको हम तीन से चार मिनट और भून लेंगे ताकि हमने जो ये ड्राई नट्स डाले हैं ना वो अच्छे से भून जाए सूजी के। और यहाँ पे ये देखिए फ्रेंड्स, जो सूजी है ना वो भून गया है। और आप देख सकते हैं सूजी का जो कलर है अच्छे से चेंज हो गया है और ड्राई नट्स भी भून गए हैं सूजी के साथ में। तो अब हम जो सूजी हमने भून के रखा है ना उसे हम मावे में डाल देंगे और इसको ना हम थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद हम इसमें चीनी ऐड करेंगे जब ये हल्का सा ठंडा हो जाएगा। तो इसको ऐसे ही फैला के छोड़ दें कुछ देर के लिए। और अब फ्रेंड्स अब इसमें हम ऐड करेंगे चीनी। ये ठंडा हो गया है तो अब चीनी ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पर नॉर्मल जो चीनी होती है उसको मैंने मिक्सर में पीस लिया है। आप चीनी या फिर तगार भी ऐड कर सकते हैं। तो पहले मैंने यहाँ पर दो कप चीनी ऐड की है। जिस कप से मैंने सूजी ऐड किया था ना उसी कप से मैं यहाँ पे पहले दो कप चीनी मैंने ऐड किया है। डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चीनी आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं, जैसा भी आप मीठा खाना पसंद करते हैं। तो अच्छे से इसको हम मिक्स करेंगे। और फिर बाद में मैं यहाँ पर एक कप चीनी और ऐड कर रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर टोटल इसमें तीन कप चीनी ऐड की थी। चीनी डाल करके अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है सभी चीज़ों को।
और यहाँ पे ये देखिए हमारी जो ये स्टफिंग है ना, ये बन के रेडी हो गई है। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। आपको जो भी इसमें ड्राई फ्रूट्स पसंद है आप इसमें डाल सकते हैं, आप इसमें किशमिश डाल सकते हैं, चिरौंजी डाल सकते हैं। लेकिन मेरे बच्चों को नहीं पसंद था तो मैंने इसमें किशमिश और चिरौंजी नहीं ऐड किया है। और यहाँ पे 20 से 25 मिनट हो गए थे तो आटा भी देखिए अच्छे तरीके से सेट हो गया है और आटा जो है ना पहले से काफ़ी सॉफ्ट हो गया है और बिल्कुल चिकना हो गया है आटा। तो आटे को हम अच्छे से हम मसल लेंगे यहाँ पे। तो देखिए जो आटा है ना हल्का सा सॉफ्ट रहना चाहिए, बिल्कुल टाइट आटा नहीं रहेगा गुजिया का। ये देखिए अच्छे से इसको हमें मसलना है आटे को, फिर इसके हम छोटे छोटे बॉल्स बनाएंगे। तो बहुत ज़्यादा हमें बड़े बड़े बॉल्स नहीं बनाने हैं, जैसे हम लोग पूड़ी के लिए बॉल्स बनाते हैं ना, बिल्कुल उतना उतने ही बड़े साइज़ का हम यहाँ पे बॉल्स बनाएंगे। तो पहले मैं सभी जो बॉल्स हैं ना वो बना के रख लेती हूँ, फिर उसके बाद हम इसको बेलना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे ये देखिए इसको हम बेल लेंगे घुमा घुमा के चारों तरफ, बिल्कुल जैसे हम लोग पूड़ी बेलते हैं ना, बस पूड़ी से, लेकिन थोड़ा सा इसको हमें बड़ा बेलना है। तो चारों तरफ घुमा घुमा के मैं यहाँ पे इसको बेल लेती हूँ और बिल्कुल पतला बेलना है फ्रेंड्स इसको। यहाँ पे मैंने बिल्कुल पतला बेला है इसको। पतला बेलेंगे ना तो फ्राई करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, जल्दी ही ये फ्राई हो जाएगा। तो बिल्कुल पतला आप इसको बेल ले चारों तरफ घुमा घुमा के। तो मैं यहाँ पे सारी जो पूड़ियाँ हैं ना पहले मैं बेल के रेडी कर लेती हूँ, क्योंकि फिर गुजिया भरने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। ज़्यादा टाइम जो होता है ना वो पूड़ियों को बेलने में ही लगता है। तो मैं पहले सभी जो पूड़ियाँ हैं उनको मैं बेल के रेडी कर लेती हूँ। और हमने मैदे में अच्छे से मोइन दिया था तो पूड़ियाँ बेलते समय हमें इसे मैदे से डस्ट करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स मैंने ना सभी पूड़ियों को बना के रेडी कर लिया है और आप देख सकते हैं कि साइज़ में मैंने इसको बड़ा रखा है और बिल्कुल पतला है ये। और यहाँ पे फ्रेंड्स मैंने ये गुजिया बनाने का सांचा लिया हुआ है, ये ईजिली मार्केट में मिल जाता है। तो सबसे पहले हम ना इसको मैदे से इस तरीके से हम इसे कोट कर लेंगे ताकि जो पूड़ियाँ हैं ना ये इस तरीके इसमें चिपके ना, आराम से ये निकल जाए। ये चिपक जाती है ना तो भी जो गुजिया होता है ना फट जाता है। तो आपको ध्यान रखना है, आप सांचे को ना मैदे से ज़रूर डस्ट करते रहें बार बार। तो यहाँ पे देखिए हम जो पूड़ियाँ ली है ना मैंने वो सांचे से बड़ी होनी चाहिए। इस बात का आपको ध्यान रखना है कि जो पूड़ियाँ रहे ना वो सांचे से बड़ी रहें। और यहाँ पे मैंने दो चम्मच मैंने इसमें स्टफिंग भरा है और स्टफिंग को हम ना बिल्कुल सेंटर में रखेंगे, किनारे नहीं रहना चाहिए, नहीं तो फिर जब इसको हम सांचे को बंद करेंगे ना तो इस जो गुजिया है ना फटने का डर रहता है। और इसके हम कॉर्नर पे हम अच्छे से पानी लगा लेंगे ताकि जो ये गुजिया बिल्कुल अच्छे से चिपक जाए और फ्राई करते समय ये बिल्कुल भी फटे ना। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है। अच्छे से इसको हम अच्छे से प्रेस करके इसके जो कॉर्नर होते हैं ना उनको हम निकाल लेंगे और इस कॉर्नर को हमें साइड में रखते हुए जाना है क्योंकि इसका भी हम बाद में गुजिया बनाएंगे। यहाँ पे देखिए एक जो गुजिया है ना ये बन के रेडी हो गया है। तो इसको मैं प्लेट में रख लेती हूँ और इसको हम ना गीले कपड़े से ढकते जाएंगे ताकि ये ऊपर से ड्राई ना हो।
इस तरीके से मैंने कॉटन का कपड़ा लिया हुआ है। इसी तरीके से मैं दूसरी गुजिया भी बनाती हूँ। तो देखिए इसको फिर से मैं मैदे से डस्ट कर लूँगी अच्छे से और इसके ऊपर हम पूड़ियाँ रखेंगे। और देख सकते हैं आप मेरी सारी जो पूड़ियाँ हैं ना वो सांचे से बड़ी हैं। तो आपकी जो पूड़ियाँ हैं ना वो सांचे से बड़ी होनी चाहिए, नहीं तो फिर जब आप इसको जब बंद करेंगे ना मोल्ड को, तो अगर सांचे से छोटा रहेगा तो फिर आपका जो गुजिया है ना वो फट जाएगा, अच्छे से वो बंद नहीं होगा। और स्टफिंग को बिल्कुल सेंटर में रखना है, किनारे पे स्टफिंग नहीं होनी चाहिए। और इसके सेंट किनारों पे हम अच्छे से पानी लगा देंगे ताकि जो गुजिया है अच्छे से चिपक जाए, फ्राई करते समय फटे ना। तो आप पानी ज़रूर लगाएँ इसे किनारों पे। और इसे कॉर्नर को अच्छे से आपको प्रेस करके आप इसे बंद करना है। और यहाँ पे देखिए हमारा दूसरा गुजिया भी बन गया है। इसी तरीके से फ्रेंड्स यहाँ पे सभी गुजिया को हम बना के रेडी कर लेंगे। और आप देखिएगा इस तरीके से हम बनाएंगे ना तो एक भी गुजिया नहीं फटेगी। और आपको लगे ना कि आपकी गुजिया फट गई है तो आप उसे सही कर लें, मतलब जो स्टफिंग है ना वो आप मैदे से अलग कर लें। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स मैं तीसरी गुजिया भर रही हूँ। तो सेम वही प्रोसेस बार बार करना है आपको। मैद आपको सांचे को मैदे से अच्छे से डस्ट कर लेना है ताकि जो पूड़ियाँ हैं ना वो सांचे में से बिल्कुल भी चिपके ना। जब भी आप उसको निकालें तो आराम से निकल जाए। अगर चिपकती है ना तो वहाँ पे भी फटने का डर रहता है। और स्टफिंग को आप बिल्कुल सेंटर में रखें, स्टफिंग को किनारों पर ना इकट्ठा होने दें। सेंटर में कर लें आप स्टफिंग को और किनारों पर पानी ज़रूर लगाएँ जब भी आप इसको बंद करें तो। इसलिए मैं आपको बार बार दिखा रही हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए, क्योंकि बहुत से लोगों का होता है ना गुजिया फ्राई करते समय फट जाता है, तो वो इसी रीज़न की वजह से होता है कि अगर आप बनाते समय अगर गुजिया आपका हल्का सा भी फट गया ना तो फ्राई करते समय वो पूरी तरह से ख़राब हो जाता है, तेल में बिखर जाता है। तो गुजिया भरते समय बहुत सावधानी रखनी पड़ती है। अगर आप छोटी छोटी बातों का ध्यान रखेंगे तो आपका गुजिया जो है ना बिल्कुल भी नहीं फटेगा फ्राई करते समय। तो आप देखिए इसी तरीके से मैं सभी गुजिया को बना लेती हूँ, फिर उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। और यहाँ पे ये देखिए फ्रेंड्स मैंने थोड़े से गुजिया जो है ना इनको मैंने बना लिया है। तो चलिए अब इनको हम फ्राई करते हैं। और ये वाला जो गुजिया है ना इसको मैंने हाथ से ही बनाया है। तो चलिए इसको हम फ्राई करते हैं। ऑयल मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है और ऑयल यहाँ पे मीडियम गर्म होना चाहिए, बहुत ज़्यादा गर्म ऑयल नहीं लेंगे। तो एक एक करके जो गुजिया है ना उसको हम ऑयल में डाल देंगे। तो मैं यहाँ पे एक बार में सिर्फ चार से पाँच गुजिया ही फ्राई करूँगी। डाल के इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। एक से दो मिनट के बाद हम इसको टर्न करेंगे। आप देखिए एक मिनट हो गया था तो इसको हम हल्के से पलट लेंगे, बहुत ही हल्के से इसको पलटना है। और आप देख सकते हैं कि फ्राई होने के बाद में ये काफ़ी साइज़ में बड़े भी हो जाते हैं। तो बस इसको हम बीच बीच में टर्न करते रहेंगे और तब तक इसको फ्राई करेंगे जब तक कि इसका कलर जो है ना वो गोल्डन नहीं हो जाता। और इसको फ्राई करने में टोटल सात से आठ मिनट लग जाएंगे, क्योंकि इसे बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना होता है। बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे इसको फ्राई ना करें, लो टू मीडियम फ्लेम पर इसको फ्राई करें ताकि ये अंदर तक बिल्कुल अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। और यहाँ पे ये देखिए फ्रेंड्स अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है। तो गुजिया जो है ना ये फ्राई हो गई है। आप देख सकते हैं गुजिया बिल्कुल भी नहीं फटी है। तो इसको मैं अलग निकाल लेती हूँ।
और देखिए कितना अच्छा कलर आया है गुजिया का। और इसी तरीके से बाकी का जो गुजिया है ना, मैं उसे भी फ्राई कर लेती हूँ। गैस का फ्लेम यहाँ पे बिल्कुल लो रहेगा क्योंकि अभी यहाँ पे ऑयल जो है ना हल्का सा गर्म रहता है ज़्यादा। तो गैस को बिल्कुल लो फ्लेम पे कर दें और लो टू मीडियम फ्लेम पे आप गुजिया को अच्छे से गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लें। यहाँ पर मैंने फ्रेंड्स पूड़ियों को बिल्कुल पतला बेला था तो इसको फ्राई करने में मुझे टोटल सात से आठ मिनट लग गए थे। अगर आप पूड़ियों को ज़्यादा मोटा कर देंगे ना तो फिर आपको ज़्यादा टाइम लगेगा उन्हें क्रिस्पी करने में। तो आप पूड़ियाँ बिल्कुल पतली बेलें और बस बीच बीच में आप इसको इस तरीके से टर्न करते रहें ताकि दोनों साइड से ये इक्वल फ्राई हो। मैं आपको दिखाऊंगी फ्रेंड्स बाद में कि मैंने सारी गुजिया फ्राई कर ली थी और बिल्कुल भी एक भी गुजिया मेरी फटी नहीं थी, क्योंकि अगर गुजिया फट जाती है ना तो ऑयल पूरा ख़राब हो जाता है। और यहाँ पे ये देखिए मेरा जो सेकेंड बैच है ये भी फ्राई हो गया है, अच्छा सा कलर आ गया है। तो इसी तरीके से बाकी का जो गुजिया है मैं उसे फ्राई कर लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पे ये देखिए फ्रेंड्स मैंने सभी जो गुजिया है ना बना लिया है। बहुत ही ज़्यादा ये खस्ता और क्रिस्पी बनी थी फ्रेंड्स। मैं आपको तोड़ के दिखाऊंगी कि कितनी ज़्यादा ये खस्ता बनी है और कलर भी बहुत अच्छा आया है। और सबसे ख़ास बात है कि गुजिया बिल्कुल भी फटी नहीं है। और ये देखिए बहुत ही क्रिस्पी है ये गुजिया और स्टफिंग भी बहुत ही कमाल की स्टफिंग है। और स्टफिंग बनाना भी बहुत ज़्यादा आसान है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा आपको स्टफिंग बनाने में। और यहाँ पे ये देखिए ऑयल बिल्कुल भी ऑयल ख़राब नहीं हुआ है ना, एक भी गुजिया फटी थी। तो फ्रेंड्स अगर आप लोगों को मेरी ये गुजिया की Recipe पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक का बटन ज़रूर क्लिक करिएगा और मुझे कमेंट करके अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। Recipe से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन होगा तो आप मुझे कमेंट करिएगा, मैं रिप्लाई ज़रूर करूँगी। और Recipe पसंद आया होगा तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मैं मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।